आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि निंद्य का विलोम शब्द क्या होता है और इसका आर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उधारन वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे तो सबसे पहले निंद्य का आर्थ समझते हैं निंदय का आर्थ होता है जिसकी निंदा की जानी चाहिए यानि कि जो तिरिसकार के योग्य हो या निंदनी हो निंदा का मतलब होता है कि जिसकी आप बुराई कर सकते है या जिसकी कमिया गिनवा सकते है या जिसने कुछ गलत किया हो या किसी के बारे में गलत कहा जा सके तो उसको निंदा करना कहते हैं और जो निंदा करने के लायक हो बुराई करने के लायक हो उसे निंद्य कहा जाता है तो निंद्य का विलोम शब्द यानि कि विप्रित आर्थक शब्द होता है वंद्य और वंद्य का आर्थ होता है वंदनिय यानि कि पूजनिय या आदरनिय यानि कि जिसकी वंदना की जा सके या जिसकी तारिफ की जा सके जिसको सम्मान दिया जाना चाहिए या जो सम्मान के आदर के पूजा के लायक हो उसे हम पूजनिये, वंदनिये कह सकते हैं और वंदे भी कह सकते हैं तो आएए अब हम निंडे और वंदे को कुछ उधारन वाक्टियों से समझें जैसे कि आप कह सकते हैं कि समाज में निंद्यकार्यों का स्थान नहीं होना चाहिए या फिर आप कह सकते हैं उसकी निंद्यकर्मों ने उसे बदनाम कर दिया या फिर आप कह सकते हैं माता पिता वंदे होते हैं या फिर आप कह सकते हैं गुरूजन, वंदे और आदरनिय होती हैं। अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें।